तो बच्चों आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं कि interpolator क्या होता है और interpolation क्या होता है। रिसेंटली इसी साल गेट पी एंड आई में क्वेश्चन था interpolator के ऊपर, तो उसमें बहुत सारा कंफ्यूजन हुआ, बहुत सारा आ, कुछ टीचर्स ने वीडियो भी बनाए, बच्चों से पर्सनल मैसेज मेरे पास काफ़ी आए through Telegram and all that. तो मैंने सोचा कि थोड़ा आपको इंसाइट देता हूँ। ये कंफ्यूजन कैसे आया कि हम लोग पता है फंडे नहीं पढ़ रहे, हम लोग एक चीज़ों को रट रहे हैं, तो सडनली interpolator मीन्स interpolation जैसा लग रहा है, तो कंट्रोल ऑफ फीड वो होना चाहिए, बाकी कुछ सही होना ही नहीं चाहिए। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पहले interpolation क्या होता है और interpolator क्या होता है। ये मैं गेट में जो क्वेश्चन था ये क्वेश्चन था, the interpolator compute the maintain the tool feed rate, compute and maintain velocity of the slide, generate warning signals, generate reference signal shape of the prominent part. तो जो ये interpolation क्या होता है पहले वो देखते हैं। Interpolation दो तरह का होता है, एक होता है हार्डवेयर interpolation, एक होता है सॉफ्टवेयर interpolation. जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको हम टूल को एक लाइन के अलॉन्ग मूव करना चाहता हूं, टूल को मैं एक लाइन के अलॉन्ग मूव करना चाहता हूं, तो पीटीपी सिस्टम क्या बोलता है, point to point system. Point to point system क्या बोलता है कि मैं बहुत सारे पॉइंट एक्स और वाई, मैं सिर्फ एक्स और वाई वैल्यू वेरी करूंगा, बहुत सारे point let us say point P1, P2, P3 उस लाइन के अलॉन्ग लूंगा। ये पॉइंट कैसे होंगे, या तो एक्स वेरी करो या वाई वेरी करो। तो मैं लाइन के अलॉन्ग मूव करूंगा और छोटी छोटी स्टेप्स में मैं उस पॉइंट नंबर वन से पॉइंट नंबर टू पर टू तक चला जाऊंगा और मेरी मशीनिंग हो जाएगी। ये मैं पीटीपी सिस्टम की बात कर रहा हूं। अगर आप एक कंटूर अगर आप एक कंटूर मशीन करना चाहते हैं, जैसे कोई सर्किल है, एक कंटूर है, ठीक है ना, तो कंटूर के अलोंग भी आप मल्टीपल पॉइंट्स लो, आइदर बाय वेयरिंग एक्स और वेयरिंग वाई। तो देखो बहुत सारे पॉइंट वन टू थ्री फोर, ये इंक्रीमेंट ऐसे होगा कि आपको मालूम नहीं पड़ेगा कि स्टेप्स हैं, आपको लगेगा कंप्लीट ज्योमेट्री है। यानी इतने इतने छोटे स्टेप होने चाहिए कि आपको लगे कंटिन्यूअस कंटूर है, ठीक है। तो ये कंटूर हो गया। <laughs> तो अगर ये एक्स और वाई पॉइंट, अब मैं देखो interpolation समझा रहा हूं, ये एक्स और वाई पॉइंट होंगे। तो हार्डवेयर interpolation क्या होता है? अगर आपका एक लॉजिक गेट एक्स और वाई की वेलोसिटी को रिलेट करे, एक्स और वाई की वैल्यू का रिलेशनशिप जो है एक लॉजिक गेट बता रहा है, उसको बोलते हैं हम हार्डवेयर interpolation. और जनरली जो भी एनसी मशीन्स होती हैं, भाई देखो एनसी मशीन्स आउटडेटेड नहीं है, अभी भी एनसी मशीन्स यूज होती हैं। तो जनरली एनसी मशीन्स में हम हार्डवेयर interpolation लेते हैं, ठीक है ना। पर अगर एक्स और वाई की वैल्यू एक टेबल की फॉर्म में दे दी, एक्स और वाई की वैल्यू एक टेबल की फॉर्म में दे दी और टेबल को प्रोग्राम में डाल दिया, so let the program controls the values of X and Y, उसको बोलते हैं हम सॉफ्टवेयर interpolation. उसको बोलते हैं हम सॉफ्टवेयर interpolation. सो जनरली जो मॉडर्न सीएनसी मशीन्स होती हैं उसमें सॉफ्टवेयर interpolation को हम फोकस करते हैं, ठीक है ना। ऑफ कोर्स इसमें कुछ और भी चीजें, मैं एक और वीडियो बना रहा हूं इसके ऊपर। तो ये हो गया हार्डवेयर interpolation, ये हो गया software interpolation. So technically speaking interpolation, interpolation is control of feed, ये बिल्कुल सही बात है। Interpolation is control of feed, interpolation is control of feed. पर interpolator क्या होता है? Interpolator वो डिवाइस होती है जो that leads to interpolation. Interpolate, interpolator is a device that leads to interpolation. तो interpolator टेक्निकली करता क्या है? जैसे ही हमारा स्टेपर वगैरह से सिग्नल हुआ, जैसे मैंने आप, आपको पढ़ाया भी था, कुछ बैचेस कुछ बच्चे होंगे से होंगे हमारे जिन्होंने मैंने उनको पढ़ाया है ऑटोमेशन। तो आपने इस, आ, सिग्नल आया, सिग्नल को आपने एम्पलीफाई किया, एम्पलीफाई करने के बाद वो ट्रांसलेटर में गया, ट्रांसलेटर ने क्या किया, उस सिग्नल को ब्रेक कर दिया पल्सेस में, और पल्सेस आई स्टेपर मोटर में, और स्टेपर मोटर ऐसे घूम रहा है। तो जहां भी ड्राइव होगी, चाहे एक्स डायरेक्शन में चाहे वाई डायरेक्शन में, वहां पे एक मोटर होगा ना। तो टेक्निकली जो interpolator, जो सिस्टम हमारा interpolator है, it generates a reference signal, it generates a reference signal. जो हमारा पार्ट है ना, जैसे सपोज एरोडायनामिक प्रोफाइल है, तो हमारा प्रोब उसके अलंग जा रहा है, जैसे हमारी एरोडायनामिक प्रोफाइल है कोई, ठीक है ना, तो आपका ये प्रोब जा रहा है उस पर और डेटा कलेक्ट कर रहा है, डेटा कलेक्ट कर रहा है, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से हमने आपने प्रोग्राम बना दिया। सो ये हमारा जो रेफरेंस सिग्नल जो होगा वो रेस्पेक्टिव एक्स और वाई स्टेपर मोटर को जाएगा कि भैया आपको इतना इतना मूव करना है।
सो टेक्निकली जो interpolator होता है वो सिग्नल ही प्रोड्यूस करता है that depend depends upon the size of the size and shape of the part that you want to produce. पर अल्टीमेटली ये ट्रांसलेट वो फीड में हो जाती है। कितनी फीड देनी चाहिए कि हमारा जैसे आ, अगर, अगर आप इधर देखा जाए ना, ये एफ एक्स एफ वाई है, तो जैसे देखो ये हमारा, ये हमारा एफ एक्स है और ये एफ वाई है। तो पता क्या होगा, for cutting contour simultaneously you have to vary F X and F Y. तो एक हमारी मोटर होगी एफ एक्स के लिए और एक मोटर होगी एफ वाई के लिए। तो अल्टीमेटली ये सिग्नल ही तो है जो interpolator ओरिजिनली जो, अ, जनरेट कर रहा है वो सिग्नल जनरेट कर रहा है that defines the shape and size of the produce part. पर अल्टीमेटली जो ट्रांसलेट होगी that will be translate in terms of feed. इसलिए हम बोलते हैं interpolation is control of feed. So technically देखा जाए ये दोनों सही है, इसमें ए और डी दोनों सही है इसके, पर ओरिजिनली फंडामेंटल वाइज देखा जाए तो डी सही है इसका। अगर ये एम एस क्यू होता तो मैं डी और ए दोनों लगाता इसके। जैसे कभी ऐसा कभी कभी हमें देखना होता है ना कि भैया हमारा बेटर आंसर कौन सा है, तो बेटर आंसर डी होगा। पर anyway let the IIT decide. Technically ऐसे क्वेश्चन आने नहीं चाहिए, क्योंकि <laughs> जिस क्वेश्चन में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो एग्जामिनर को अवॉइड करनी चाहिए, पर आ जाते हैं तो we have to give the best answer. चलो मेरे ख्याल से मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा नंबर ऑफ एक्सिस के बारे में। All the best to all of you.